बाई फैग दूसरे दिन जियाग के साथ एम्पर को मिलने जाता है, जहां एम्पर उनका स्वागत करता है। जियाग को लगता है कि उसे यहाँ क्यों बुलाया गया है। दूसरी तरफ जांग बाई जियाग का हाथ पकड़ के उसे संतावना देता है कि वो सब संभाल लेगा। जियान बाई खाने की कुछ चीज़ टाइम टू टाइम जियाग की प्लेट में डालता रहता है। तभी एम्प्रूर की कुबीन कहती है कि जी परिवार की बड़ी बेटी का रिश्ता आया है जियान बाई के लिए, तो हम इसे एक और कुबीन देना चाहते हैं। जियान बाई मना कर देता है ये कह कि उसने अभी अभी शादी की है, उसकी मेल वाइफ को वो दुखी नहीं करना चाहता। कुबीन को दोनों के बीच का प्यार अच्छा नहीं लगता। वो फट से जियाग की तरफ देखती है और पूछती है, तुम्हारा क्या कहना ना है? जियाग बोलता कि कोई अच्छी कुबीन देखना चाहिए, ना कि कोई जी परिवार की अजीब लड़की। वही जियान बाई को गुस्सा आ रहा होता है कि कैसे उसकी मेल वाइफ ऐसा कह सकती है। ये सब खत्म हुआ होता है तभी जियाग बाहर हवा खाने जाता है। यहाँ प्रिंस मिलता है, बोलता है जियाग बहुत लंबे समय के बाद दिखे, कैसे हो? जियाग थोड़ा बात करता है और जल्दी जाने की सोचता है, लेकिन प्रिंस उसका हाथ पकड़ के बोलता है, मुझे एक सील चाहिए जो जियान बाई के पास है, ला के दो वरना बुरा होगा। दूसरे दिन की सुबह जियाग कुछ काम कर रहा होता है, उसकी आंखें चमक रही होती है। उसने बिजनेस में काफ़ी प्रॉफिट कमाया होता है। तभी उसकी दुकान का सेवक आता है और बोलता है, सर ये पेंटिंग मेरे समझ से बाहर है, जरा देख के बताओ कि क्या किया जाए। जियाग जब पेंटिंग देखता है तो बोलता है कि ये राइस पेपर पर बनाई गई है, पर ये कौन लाया होगा। इतने में जियाग बाई की मैट बोलती है, सब तो ठीक है, लेकिन ये चेहरा पेंटिंग में काला क्यों है? दूसरा इंसान कहता है, शायद लड़की काली होंगी इसलिए। जियाग को कुछ ठीक नहीं लगता और वो अपने सेवक के कान में कुछ बोलता है। दूसरी तरफ बटलर आता है और बोलता है जियाग को कि जी परिवार की बड़ी बेटी कुबीन के रूप में आ चुकी है, क्या करें अब। जियाग को बड़ा बुरा लगता है कि कल ही बात हुई थी और आज कुबीन भेज भी दी गई। वो बोलता है, मुझे क्यों बता रहे हो, जाके जियान बाई को बताओ। बटलर बोलता है, जियान बाई टू सुबह हाई बाहर चले गए हैं और ये जिम्मेदारी आपकी है अब। जियान थोड़ा सोचता है फिर बोलता है, ठीक है, सबसे दूर का घर उसे दे दो, इतना ही नहीं सुंदर सर्वेंट भी देना और अगली बॉडीगार्ड देना। बटलर के जाने के बाद नई कुबीन आती है और ग्रीटिंग करती है जियाग को और चाय भी देती है। जियाग चाय लेता तो है लेकिन पिता नहीं। ये सब करके वो सील ढूंढे जाता है जियान बाई के ऑफिस में, वहां उसे सील मिलती है पर ये नकली होती है। दूसरी तरफ सुलाद जियान बाई को बताता है कि जियाग कैसे सील चोरी की। दूसरी तरफ अभी जियाग उस सील को देख रहा होता है और सोचता है कि इतना कीमती सामान कोई क्यों टेबल के नीचे रखेगा, पर फिर भी वो उसे लेता है और सोचता है इसे सेल करके काफ़ी पैसा मिल सकता है। दूसरे दिन जियाग नाश्ता करने जाता है, देखता है कि जियान बाईजी परिवार की भेजी गई कुबीन के साथ बैठ है।
उसे मन में बुरा लगता है। वो ये भी सोचता है कि किसी को भी भेजा जाए, शायद जियान बाई सभी को एक्सेप्ट करेगा। दरवाजे पर खड़े क्राउन प्रिंसेस जियाग को देख के जायन थम्स अप का चिन्ह बाई कहता है, तुम लेट कैसे हो गई, क्या बीमार हो? एक काम करो, जाके अपने कमरे में आराम करो। इसी बीच नई कुबीन बोलती है, मैंने दलिया बनाया है, आप भी कहा कि देखो। पर जियाग गुस्से में अपने कमरे में जाने को रेडी हो जाता है। थोड़ी देर बाद ये कुबीन जियाग से मिलने जाती है। दलिया तो देती है, साथ मिस्टर गुस्से में बात भी करती है। कहती है, जियाग तुम जी परिवार से हो, तुमको हेल्प करना चाहिए। चूंकि तुम हेल्प नहीं करोगे मैं क्राउन प्रिंसेस बनूंगी, तुम्हें रास्ते से हटा के और बाई जियान को मार डालूंगी। जियाग सोचता है, इतना अजीब है क्या जी याओ फिर सचमुच इतना साहसी है? क्या मुझे रानमो फैन को चेतावनी देनी चाहिए? लेकिन अगर वह पूछे कि मैं क्यों जानता हूँ तो मुझे कैसे समझाना चाहिए? तभी सेवक आता है। क्राउन प्रिंसेस मेरे पास रिपोर्ट करने के लिए कुछ महत्वपूर्ण बात है। आज कुबीन जी की मिडसवेट दुकान पर गई थी, वह जी पैलेस लौट आए लेकिन अंदर नहीं गई। उसने गेट के सामने गाड़ी पर बैठे व्यक्ति को पोशाक दे दी। वह गाड़ी ऐसा लगता है जैसे वह शाही शहर की ओर जा रही है। जायद पूछता है, राजकुमारी जिया राव द्वारा ऑर्डर की गई पोशाक कैसी है? ये हो गया, मैंने कल ही पत्र महल को भेजा था। दुकानदार लिन ने कल महल में डिलीवरी करने की योजना बनाई। जियाग बोलता है, जाओ बटलर ली से मुझे पहले सभी जाना है। आपको आपको अंदर आने की अनुमति नहीं है, भले ही आप ताज की राजकुमारी जेन भी होगा। जियाग को ये बोलते हैं, लेकिन जियांग बोलता है, दूर रहो, मुझे राजकुमारी से मिलना बहुत ज़रूरी है। अंदर आने के बाद जियाग बोलता है, प्रिंसेस जो कपड़े डिलीवर हुए हैं मैं उन्हें देखना चाहता हूँ, मुझे डाउट है कि गलत कपड़े आए हैं आपके पास। प्रिंसेस जाती है और कपड़े बुलवाती है। जियाग देख के बोल देता है, ये मेरी शॉप के कपड़े नहीं है। कपड़े देखते हुए जियाग के हाथ से ब्लड आने लगता है। कपड़े में पॉइजन है। प्रिंसेस गुस्से में पूछती है कि क्या तुम मुझे हार्म करना चाहते हो? ऐसा होता तो मैं तुम्हें बचाने नहीं आता। डॉक्टर आता है, कपड़े चेक करके बताता है कि ये पॉइजन कितना खतरनाक है। जियाग बोलता है वो खुद इस केस को सोल्व करेगा। दूसरी तरफ जियाग की आंटी खुश हो रही होती है कि उसने कपड़े डिलीवर कर दिए हैं। तभी जियाग जी मैशन पहुंचता है और उसके और आंटी के बीच बहस शुरू हो जाती है। जी जेड यांग, आप यहाँ अंदर कैसे आए? आप क्या करना चाहते हैं? यांग जोर से थप्पड़ मार देता है। आह, औरती बोलती है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे मरने की? अगर मैं मारना चाहता हूँ तो मारूंगा, लेकिन मुझे अभी भी एक तारीख चुननी होगी। क्या आप सच में सोचते हैं तुम्हारी हिम्मत किसे हुई प्रिंसेस को नुकसान पहुंचने की? आंटी सोचती है इसे कैसे पता चला। जियाग और आंटी के बीच में बहस होती है। दूसरे दिन जियाग बैठा होता है, शॉपकीपर आता है, कहता है प्रिंसेस ने पेंटिंग भेजी है, ऐसी ड्रेस चाहिए उन्हें। जियाग पेंटिंग देखता है और उसमें लिखी शर्तें वह नोबल दिखाना चाहती है, लेकिन उसी समय पेटी भी दिखाना चाहती है।
वह चाहती है कि उसकी पोशाक शानदार दिखे और साथ ही उसका छोटापन भी दिखे। वह शून्य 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 चाहती थी लेकिन उसे X X X X X X करना पड़ा। वह पोशाक को आमने सामने देखते समय उसका किनारा देखना चाहती है। वह फैंसी स्टाइल चाहती है लेकिन इसमें बहुत अधिक सजावट नहीं हो सकती। वह बड़प्पन दिखाना चाहती है लेकिन फिर भी उसे सुंदर पहुंच दिखानी होगी। वह चुस्त रहना चाहती है लेकिन फिर भी उसे ढीला और आरामदायक रहना होगा। जरा ठहरिए, यह क्या है? ज़्याग परेशान हो जाता है पर एक ड्रेस 500 टाइल्स की है। ज़्याग काम कर रहा होता है, उसकी मेड आती है, बोलती है मास्टर आराम करो, देर हो गई है। ज़्याग मेड को भेज देता है और काम जारी रखता है। तभी एक स्नेक को अंदर आता देखता है और डर जाता है। लुवान को ये स्नेक काट लेता है। ज़्याग और परेशान हो जाता है। वो बोलता है डॉक्टर को बुलाओ, लेकिन गार्ड बोलता है डॉक्टर ओनली लोड को ठीक करते हैं। ज़्याग खुद है लड़की को उठा के जाने लगता है। सु रोकता है पर ज़्याग नहीं सुनता। ज़्यान बाई आता है, वो भी लड़की का इलाज करने से मना कर देता है। यदि आप लुवान एर को नहीं बचाते तो वह मर जाएगी। ज़्याग और ज़्यान बाई के बीच बेहस होने लगती है। रान मुफैंग, नैतिकता के बारे में बात मत करो, ठीक है। ज़्यान बाई को गुस्सा आता है। वो बोलता है बेग करो मेरे से तो मैं बचा लूंगा मित्सवेंट को। ज़्याग सू को लड़की को पकड़ने के लिए देता है और घुटने टेक के कहता है कि डॉक्टर को बुलाओ। ज़्यान बाई को और गुस्सा आता है ज़्याग को ऐसा करते देख के। ज़्याग को लगता है कि ज़्यान बाई हेल्प नहीं करेगा तो दोनों में फाइट होने लगता है। ज़्यान बाई ज़्याग को उठता है और कमरे में ले जाता है। तभी ज़्याग कहता है मुझे कुछ बात करनी है तुमसे। दोनों बैठ जाते हैं।